हाय गाइस, कैसे हैं? आज हम आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से कुछ ऐसे पॉइंट देने जा रहे हैं, कुछ ऐसे पॉइंट पढ़ने जा रहे हैं जो कि आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। उस पॉइंट, पॉइंट का नाम आपको सामने दिख रहा होगा, नाम है प्रजनन और आधुनिक तकनीक, reproduction एंड एडवांस्ड टेक्नोलॉजी। अब इस टेक्नोलॉजी होती क्यों है, क्यों यूज करते हैं, रीजन क्या है, इसको देखने के लिए हमें आगे के कुछ फिगर्स पर, कुछ आकृतियों पर विचार करना पड़ेगा। आइए देखते हैं क्या। कई दंपतियों में कई बार ऐसा होता है कि विभिन्न कारण से उनकी संतानें नहीं होती हैं। अब कारण जो होता है अलग-अलग होता है, कई हो सकते हैं वो, जैसे कि कभी-कभी स्त्रियों के मासिक धर्म में अनियमितता आ जाती है या डिंब के निर्माण में ही अवरोध होता है। अब आप जानते हैं कि डिंब बनता कहाँ है ना, यह है आपका ओवरी, अंडाशय, इसमें डिंब का निर्माण होता है, तो कभी-कभी इसमें निर्माण में अवरोध होता है। या कभी-कभी अंड नलिका में, ये है आपकी अंड नलिका, फैलोपियन ट्यूब आपका देख सकते हैं, मैं थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ उसका, फैलोपियन ट्यूब है, कभी-कभी इसमें प्रवेश को लेकर के ही अवरोध हो जाता है। या कभी-कभी प्रवेश तो हो जाता है, जो गर्भाशय की दीवारें होती हैं वो बनने वाले भ्रूण को सपोर्ट नहीं कर पाते, उनको सपोर्ट नहीं कर पाती, रोक नहीं पाती हैं, मतलब गर्भरोपण की क्षमता नहीं होती है। या ऐसे ढेर सारे कारण होते हैं। या कभी-कभी पुरुषों में वीर्य में जो शुक्राणु का संख्या होती है, sperm काउंट होता है, वो कम हो जाती है, शुक्राणुओं की गति मंद हो जाती है, या शुक्राणुओं में विभिन्न प्रकार के रोग या दोष हो सकते हैं, वो स्वस्थ नहीं हो सकते हैं। ऐसे कारण से संतान उत्पत्ति में वो दंपत्ति क्या रहते हैं, असमर्थ रहते हैं। ठीक है, उसके लिए हमारे विज्ञान ने, हमारे वैज्ञानिकों ने नई नई अवधारणाएं, नई नई तकनीकी आपके सामने लाए हैं। उन तकनीकों का अध्ययन आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहली तकनीक है, उसका हम बता रहे हैं, उसका नाम है कांच नलिका में फलन। ये है कांच नलिका ना, टेस्ट ट्यूब बेबी बोलते हैं इसको, ये कांच नलिका है, इसी में हम निषेचन करवाते हैं। अब निषेचन करने के बाद में होता क्या है, आगे हम अगली आकृति में बताते हैं। अब इसमें देखिए ध्यान से, अब आपके सामने ये जो फिगर है, जो चित्र है, इसमें हम पढ़ेंगे कांच नलिका में फलन। कांच की नलिका में नलिका में फलन मतलब निषेचन जो काम होता है, फर्टिलाइजेशन का जो काम होता है, जो फैलोपियन ट्यूब में होना चाहिए था, उसको कुछ कमियों के कारण, कुछ दोषों के कारण हमें कांच नली में करवाना पड़ता है। वो दोष कौन सा देखिए, इसको हम बोलते हैं In vitro fertilization, short में IVF। नाम याद रखना, एग्जाम में आपका ये नाम आता है IVF, in vitro fertilization, कांच नलिका में फर्टिलाइजेशन, कांच नलिका में फलन, निषेचन, जो भी बोलिए। इस तकनीक में फलन की क्रिया एक कांच नलिका में की जाती है और निर्माण होने वाले भ्रूण को उचित समय पर दंपत्ति के गर्भाशय में आरोपित कर दिया जाता है। इसे कहते हैं कांच नलिका में फलन। अब ये होता क्यों है भाई, ये भी हमें देखना पड़ेगा। अब इसको होने के लिए कभी-कभी क्या होता है, जो अंडाशय में अंडाशय में जो अंडे बनते हैं, डिम्ब बनते हैं, वह क्या इस नलिका के द्वारा, आपकी नलिका जो है ये फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं, इसके द्वारा आगे बढ़ाई जाती है और आगे बढ़ते समय योनि मार्ग से प्रविष्ट ढेर सारे sperm जाते हैं, मिलते हैं और फिर उनका हो जाता निषेचन। लेकिन जब इस फैलोपियन ट्यूब में, अंडवाहिनी नलिका में कोई अवरोध होता है तो अवरोध होने से भ्रूण सॉरी और sperm, शुक्राणु और डिम्ब का मिलन नहीं हो पाता, संयुग्मन नहीं हो पाता, मतलब तब निषेचन नहीं हो पाता। तो उस निषेचन को करने के लिए कृत्रिम विधियों को अपनाया जाता है। अब विधियां कौन सी हैं देखना। सबसे पहले क्या करते हैं, ये मेडिकल साइंस की देन है। सबसे पहले क्या करते हैं, इसके डिम्बाशय, ये है डिम्ब ना, डिम्बाशय से, अंडाशय से, ओवरी से 8 से 10 डिम्ब हम इंजेक्शन के द्वारा बाहर निकाल लेते हैं। इंजेक्शन के द्वारा बाहर निकाल करके पहले से रखे गए, ये फिगर देखिए, पहले से रखे गए वीर्य या sperm कहिए, उसमें इसको यूटिलाइज, उसमें इसमें संयुग्मित करते हैं, जोड़ते हैं, मिलाते हैं। जब वहाँ पर हम मिला देते हैं तो आपकी प्रक्रिया जो कांच नलिका में हो रही थी, कौन सी निषेचन की, वो निषेचन की प्रिया, प्रक्रिया इसी कांच नलिका में संपन्न हो जाता है। माने निषेचन हो गया, फर्टिलाइजेशन हो गया। फर्टिलाइजेशन होने के बाद में जायगोट, युग्मनज का निर्माण हो गया। अब वो निर्माण होने के बाद क्या करते हैं, यहाँ देखिए प्रक्रिया दिखाई गई है।
यहाँ पर आपको ये निषेचन की प्रक्रिया माने डिंब से शुक्राणुओं का मिलन दिखाया गया है। जब डिंब से शुक्राणु मिल जाएंगे तो यहाँ पर बन जाएगा जाइगोट, युग्मनज। अब युग्मनज का धीरे धीरे आगे आकृति देखिए, ये होता है विकास, ये डेवलपमेंट होता है। कैसे? समसूत्री विभाजन के द्वारा, एक से दो, दो से चार, ऐसे करके जब बन जाता आगे भ्रूण बन गया, फीटस बन जाता है। जब भ्रूण बन गया तो उचित उचित समय आने पर इस भ्रूण को उसी महिला के, किस महिला के, जिससे डिंब लिया गया था, उस महिला के गर्भ में आरोपित कर दिया जाता है। अब ये देखो, इसको गर्भ में कृत्रिम विधि से इंजेक्शन के द्वारा आरोपित कर दिया गया। अब यह इसके गर्भाशय में भ्रूण आ जाता है। अब भ्रूण का विकास होगा, आगे कुछ निश्चित समय के बाद में बच्चे का जन्म हो जाता है। तो आपने ये देख लिया कांच नलिका में फलन, IVF, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे। दूसरी विधि क्या होती है वो हम आप बताएं। दूसरी विधि होती है surogate mother, स्थानापन्न मातृत्व, स्थाना स्थानपन्न पन्न मातृ। अब ये क्या होता है ये देखिए, इंग्लिश में बोलते हैं मातृत्व, मातृत्व, ठीक है। इंग्लिश बोलते हैं surogate mother या किराए की कोख भी बोलते हैं। वैसे हमारे देश में पहले ये सरोगेसी का जो सिस्टम था वो बैन था, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इसको कोर्ट के द्वारा सहमति मिल गई है। इसमें होता क्या है, कब होता है, अब देखिए। कभी-कभी ऐसा होता है माँ के डिंबाशय से निकला हुआ डिंब स्वस्थ है और शुक्राणु भी स्वस्थ हैं, दोनों प्रॉपर्ली वर्क करते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, मदर के यूटेरस में, माँ के गर्भाशय में प्रॉब्लम है कि ये उस भ्रूण को विकसित करने में सहायक नहीं हो पाती है। माने भ्रूण में, भ्रूण में, भ्रूण का विकास गर्भाशय में उचित ढंग से नहीं हो पाता, माने यह उसको सपोर्ट नहीं करती। ऐसे में क्या विधि है, विधि देखिए, इसमें भी पहले जैसी है। माँ के अंडाशय से कुछ डिंब ले लिए जाएंगे जिनकी संख्या आठ से दस होती है, और उसे फिर परख नली में, कांच नली में मिलाया जाएगा। किसके, किसके साथ में, वीर्य, sperm के साथ में। वहां भी यही प्रक्रिया होगी जो आपने देखा था। भ्रूण बनेगा, जायगोट बनेगा, जायगोट बन के उसका भ्रूण बनेगा, भ्रूण का विकास होगा। तो उचित समय आने पर उस भ्रूण को अब कहाँ उसको स्थापित करेंगे। अब ये जो रियल मदर है, वो रियल मदर तो उस भ्रूण को संभालने में अक्षम है, इसलिए एक ऐसी महिला का चुनाव किया जाता है उसकी सहमति से, जो स्वस्थ हो, निरोगी हो और उम्र भी ज़्यादा न हो। तो इस भ्रूण को उस महिला के गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है। वो महिला पूरे समय तक, जब तक बच्चा नहीं पैदा होता तब तक बड़ी सावधानी से उस बच्चे की देखरेख करती है, संभालती है और बच्चा पैदा हो जाने के पश्चात बच्चे को जो रियल पेरेंट्स होते हैं वो ले लेते हैं और उसमें कुछ आपके कानूनी कार्यवाही भी की जाती है, कागजी कार्यवाही होती है, जो आपका उसमें कंप्रोमाइज़ होता है, समझौता होता है, जो होता है पूरा करना पड़ता है, वो डिपेंड करता है surogate mother पर। वो बच्चा मिल जाता है रियल मदर को। इसे कहते हैं सरोगेसी मदर, स्थानापन्न मातृत्व। ये कब होता है? जब माँ का गर्भ बच्चे को संभालने में अक्षम होता है। अब तीसरी प्रॉब्लम क्या है जहां हम परखनली शिशु प्राप्त करते हैं? तीसरी प्रॉब्लम यह है, माँ मीन्स फीमेल पूर्ण रूप से स्वस्थ है, उसके डिम्ब भी स्वस्थ हैं, लेकिन पुरुष में sperm काउंट, शुक्राणुओं की संख्या कम है। ऐसे में भी वो दंपत्ति क्या करते हैं, बच्चे धारण करने में अक्षम होते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें भी वही लगभग चीज़ें होती हैं। माँ के अंडाशय से, डिम्बाशय से डिम्ब ले लिए जाएंगे, पर नली में उसे वीर्य sperm के साथ मिक्स किया जाता है, फर्टिलाइज किया जाता है। लेकिन ये sperm जो होते हैं, चूँकि उसके पिता के, रियल फादर के नहीं हैं, तो यहाँ पर ढेर सारे नगरों में अवेलेबल हैं वीर्य बैंक, sperm बैंक, जहाँ पर कि स्वस्थ व्यक्तित्व वाले को स्वस्थ शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से जो स्वस्थ व्यक्ति होते हैं वो अपना वीर्य डोनेट करते हैं। उस वीर्य को वहाँ पर स्टोर करके रखा जाता है और वहाँ से वीर्य को लेकर के माँ के डिम्ब के साथ परख नली में, कांच नली में निषेचन करवा दिया जाता है और निषेचन करवा करके उचित समय आने पर फिर उस भ्रूण को रियल मदर की, जो मदर रियल है, स्वस्थ है, वो रियल मदर की गर्भाशय में स्थापित करके फिर से बच्चे का विकास वहाँ पर, भ्रूण का विकास होता रहता है। इस प्रकार से आपने यहाँ पर देख लिया आधुनिक प्रजनन आधुनिक तकनीक में कौन सिस्टम है, कांच नलिका में फलन। अब फिर से देखना, कांच नलिका में फलन के लिए तीन कंडीशंस हैं। पहला कौन सा है, जब माँ के फैलोपियन ट्यूब अंडवाहिनी नलिका में रुकावट हो। दूसरा कब होता है, जब माँ का गर्भाशय की दीवारें भ्रूण को विकसित करने में सहायक साबित नहीं हो रही हों। तीसरी कंडीशन है जब पिता में, मेल में sperm काउंट कम हो या उसके शुक्राणु स्वस्थ न हो। ऐसी कंडीशन में तीन सिचुएशन में हम कांच नली में या आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करके IVF तकनीक से फलित करके निसंतान दंपतियों को उनको संतान के सुख से परिपूरित करते हैं। यह है हमारे साइंस की विशेषता। अब ये आप चैप्टर तैयार कर लीजिए। अब इसमें मैं आपको एक और फिगर बताऊंगा जो आपके एग्जाम में आएगा, डायरेक्ट केवल फिगर दिया जाएगा और उसके आधार पे आपको उसका वर्णन करना होता है। ये रही आपके सामने आकृति। आपको एग्जामिनेशन में आपके क्वेश्चन पेपर में सिर्फ ये आकृति दर्शाई जाएगी और आपसे पूछा जाता है निम्नलिखित आकृति से या नीचे दी गई आकृति से क्या आशय है, क्या समझते हैं। तो इसमें अब तक जितना आप लोगों ने पढ़ा है उसके आधार पर बताएंगे। यह आकृति कांच नलिका में फलन को दर्शाता है और ये स्थिति तब होती है जब किसी कारणवश दंपतियों में माँ या पिता या फिर दोनों संतान उत्पन्न करने में असमर्थ होते हैं तो इस तकनीक का इस्तेमाल करके उन्हें दंपत्ति सुख से परिपूरित किया जाता है। बस इतना लिखना होगा, आपका आंसर हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब अगले वीडियो में हम फिर ऐसी आकृति लेकर के, ऐसे विषय लेकर आपको आएंगे। Thank you very much, फिर मिलेंगे।